Hello everyone, welcome to Exam Insight. कैसे आप लोग? मेरा नाम है आकाश। आज की तारीख है तीस सितंबर दो हज़ार तेईस। चलो शुरू करते आज का daily current affairs. शुरू करेंगे रिवीजन से। रिवीजन उनतीस सितंबर का। पहला, total elimination of nuclear weapon day कब मनाया गया? छब्बीस सितंबर को। सत्रह सितंबर हैदराबाद लिबरेशन डे। उन्नीसवां एडिशन युद्ध अभ्यास संपन्न हुआ भारत और यू एस ए के बीच में। इंडिया ने खेला है, इंडिया पहला टीम बना है जिसने तीन सौ सिक्सेस मारे हैं वनडे क्रिकेट में। इटली के फॉर्मल प्रेसिडेंट जॉर्जियो नेपोलिटानो ये गुजर गए। मोटो जीपी ग्रैंड प्रिक्स दो हज़ार तेईस किसने जीता है? मार्को बेज़ेची ने जीता है। वर्ल्ड डे ऑफ डीफ ये कब मनाया गया? चौबीस सितंबर को। पी एम मोदी जी ने फाउंडेशन स्टोन रखा है कहाँ पे? वाराणसी में। किस लिए? Development of international cricket stadium. U S A host करेगा दो हज़ार चौबीस का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप। आज का पहला सवाल है, कौन से अभिनेत्री को अभी Dada Saheb Phalke life time achievement award ये दिया गया है? ठीक है, इसका सही जवाब क्या है? वहीदा रहमान जी को मिला है दो हज़ार इक्कीस का Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार। आशा पारेख जी को दो हज़ार बीस का लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिल चुका था। दो हज़ार उन्नीस का Dada Saheb Phalke life time achievement award मिला था रजनीकांत जी को। दो हज़ार अठारह के लिए Dada Saheb Phalke life time achievement award मिला था अमिताभ बच्चन जी को। आपको कमेंट करना है, ठीक है, दादा साहेब फाल्के अवार्ड कब स्टार्ट हुआ, ठीक है, और फर्स्ट अवार्डी कौन थे जिनको दादा साहेब फाल्के या पहला अवार्ड मिला है। अगला सवाल देखो, अगला सवाल क्या कह रहा है, वर्ल्ड राइनो डे ये किस दिन मनाया गया है? देखो इसका सही जवाब क्या है, बाईस सितंबर को मनाया जाता है वर्ल्ड राइनो डे। अगर मैं बारह अगस्त की बात करूं तो बारह अगस्त एलिफेंट डे, ठीक है। भारत में तैंतीस एलिफेंट रिजर्व है। लेटेस्ट वाला कौन सा है? तराई एलिफेंट रिजर्व। उनतीस जुलाई टाइगर डे। भारत में अभी तीन छह आठ दो टाइगर है, ठीक है। टाइगर रिजर्व कितने हैं? चौवन है। दस अगस्त लायन डे होता है। एशियाटिक लायन कहाँ पे पाया जाता है? गुजरात में। और टाइगर की बात करो तो टोटल ओवरऑल पॉपुलेशन का पचहत्तर परसेंट टाइगर भारत में है।
चौदह अप्रैल चौदह अप्रैल को नेशनल डॉल्फिन डे मनाते हैं। ठीक है, अगला सवाल है, कौन से व्यक्ति की नॉवेल को शॉर्टलिस्ट किया है फॉर बुकर प्राइज दो हज़ार तेईस के लिए? ठीक है, देखो इसका सही जवाब क्या है? चेतना मारू। इनकी नॉवेल है कौन सी? वेस्टर्न लेन। इसको नॉमिनेट किया है फॉर बुकर प्राइज दो हज़ार तेईस। गीतांजलि श्री दो हज़ार बाईस का इंटरनेशनल बुकर प्राइज, बुक कौन सी थी? Tomb of sand. उसके बाद सेहान करुणातिलका बुकर प्राइज दो हज़ार बाईस और ये दो हज़ार तेईस के लिए। जॉर्जी गोस्पोदिनो, इनको इंटरनेशनल बुकर प्राइज दो हज़ार तेईस मिला है। तो देखो दो हज़ार बाईस का बुकर प्राइज सेहान करुणातिलका को दो हज़ार तेईस के लिए इनको ना शॉर्टलिस्ट किया है। दो हज़ार बाईस का इंटरनेशनल बुकर प्राइज गीतांजलि श्री को, ये दो हज़ार बाईस का है। और दो हज़ार तेईस का इंटरनेशनल बुकर प्राइज किसको मिला है? जॉर्जी गोस्पोदिनो को। देखो बुकर प्राइज और इंटरनेशनल बुकर प्राइज में डिफरेंस क्या है? बुकर प्राइज मतलब ऐसी किताब जो इंग्लिश में छपी है और उसी को नॉमिनेशन में मिला है इंग्लिश लैंग्वेज में ही। इंटरनेशनल बुकर प्राइज ऐसी किताब होती है जो कोई भी लैंग्वेज में लिखी होती है, जैसे हिंदी, तेलुगु, उर्दू, मराठी, स्पेनिश, गुजराती, किसी भी लैंग्वेज में लिखी होती है, उसको ट्रांसलेट किया जाता है और ट्रांसलेट करने के बाद उसको शॉर्टलिस्ट किया जाता है, तब ये बन जाता है इंटरनेशनल बुकर प्राइज। तो ये सिर्फ माइन्यूटली डिफरेंस है, इसके लिए याद रखना। अगला सवाल देखो, वर्ल्ड टूरिज्म डे दो हज़ार तेईस किस दिन मनाया गया है? वर्ल्ड टूरिज्म डे दो हज़ार तेईस सत्ताईस सितंबर को मनाते हैं टूरिज्म डे। ठीक है, अट्ठाईस सितंबर रेबीज डे, देखो रिवीजन बार बार हो रहा है। उनतीस सितंबर हार्ट डे और इक्कीस को peace day, international peace day. देखो टूरिज्म की बात किया तो आपको कमेंट करना है भारत के टूरिज्म मिनिस्टर कौन है। ठीक है, टूरिज्म मिनिस्टर भारत के कौन है? भारत टूरिज्म के इंडेक्स में चौवन रैंक पे है पूरी दुनिया में। ये बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है भारत का दो हज़ार चौदह के बाद। और महाराष्ट्र एंड तमिलनाडु, देखो महाराष्ट्र फॉरेन टूरिस्ट के लिए यहाँ पे बहुत फॉरेन टूरिस्ट आते हैं, तमिलनाडु में डोमेस्टिक टूरिस्ट बहुत आते हैं।
मतलब आप इसको बोल सकते हो कि फॉरेन टूरिस्ट के लिए बेस्ट प्लेस कौन सा माना जाता है? महाराष्ट्र। डोमेस्टिक टूरिस्ट के लिए बेस्ट प्लेस माना जाता है तमिलनाडु। देखो अगला सवाल देखो, which company join hand with Indian Navy for North Eastern outreach programme. ठीक है, देखो इसका सही जवाब क्या है? मारुति सुजुकी। मारुति सुजुकी के साथ इन्होंने करार किया है to North East outreach programme के लिए। रॉयल एनफील्ड ये नाइनटीन एटी फोर में बना था और ये इंडियन कंपनी है। आपको कमेंट करना है इसके सी ई ओ कौन है, रॉयल एनफील्ड के सी ई ओ कौन है। बजाज ऑटो जो नाइनटीन फोर्टी फाइव में बना था और राहुल बजाज इसके चेयरमैन थे, ये दो हज़ार बाईस में गुजर गए। और राजीव बजाज इसके अभी सी ई ओ है। हीरो मोटर्स इसको बोलते हैं मुंजल ब्रदर, ठीक है, इन्होंने मिलके नाइनटीन एटी फोर में हीरो मोटर्स की स्थापना की थी और अभी इसके सी ई ओ कौन है? पवन मुंजल। एक फेमस टैगलाइन था बजाज ऑटो का, क्या? हमारा बजाज। अगला सवाल देखो, अगला सवाल क्या कह रहा है देखो, कौन से टीम ने अभी गोल्ड मेडल जीता है इन क्रिकेट एशियन गेम्स जो चाइना में हुई थी? एशिया कप नहीं, एशियन गेम्स जो हुए रहे चाइना में दो हज़ार बाईस वाले, चाइना में कहां पे? हांगझोउ में। किसने जीता गोल्ड मेडल? जीता भारत ने जीता गोल्ड मेडल। ठीक है, श्रीलंका में एशिया कप विद पाकिस्तान हो रहा है। ठीक है, पाकिस्तान और श्रीलंका मिलकर एशिया कप होस्ट कर रहे हैं दो हज़ार तेईस का। जीता किसने? इंडिया ने। ओके, साउथ कोरिया इन्होंने क्या जीता है? एशिया कप जीता है। ठीक है, कौन सा? हॉकी का। किसको हराया था? मलेशिया को हराया था। England I C C T twenty world cup दो हज़ार बाईस इन्होंने जीता था। आपको कमेंट करना है, देखो आपको कमेंट करना है हेड कोच of women cricket team. ठीक है, अगला सवाल देखो। अगला सवाल है <clears throat> अभी कौन से देश ने अलाउ किया है to export seventy five thousand ton non basmati white rice to U A E. U A E जिसकी कैपिटल है दुबई और सऊदी अरेबिया की कैपिटल है रियाद। ठीक है, कौन से देश ने किया है अलाउ? इसका सही जवाब है इंडिया। बासमती राइस बहुत अच्छे क्वालिटी का राइस होता है और इंडिया इसमें लीड करता है, पूरे दुनिया में भारत लीड करता है बासमती राइस के लिए। अभी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ने राइस के एक्सपोर्ट पे बैन किया था due to monsoon bad condition. ठीक है, अब अगला सवाल देखो। ये सवाल क्या कह रहा है, एक जापान की क्लोथिंग कंपनी है, इसका नाम है यूनिक्लो। ठीक है, इसने किसको ब्रांड एम्बेसडर अभी बनाया है? देखो इसका सही जवाब है कतरीना कैफ को बनाया है यूनिक्लो का ब्रांड एम्बेसडर। साथ ही साथ ये इतिहाद एयरवेज के भी ब्रांड एम्बेसडर है। दीपिका पादुकोण लीविस जीन्स, साथ ही साथ कतार एयरवेज की ब्रांड एम्बेसडर है। आलिया भट्ट गुची परफ्यूम की ब्रांड एम्बेसडर है और ये फिल्म फेयर, आईफा और नेशनल अवार्ड, साथ ही साथ दादा साहेब फाल्के अवार्ड की विनर है। चार के चारों बड़े अवार्ड इनको मिले हैं। देखो अगला सवाल देखो, कौन सा देश एशियन गेम्स दो हज़ार तेईस होस्ट करेगा? देखो इसका सही जवाब क्या है, हंगझाऊ जो है चाइना में है। आप नीचे देख रहे हो Milano and Cortina, Milano Cortina ये इटली में है। ठीक है, ये विंटर पैरालंपिक गेम होस्ट। उसके बाद श्रीलंका एंड पाकिस्तान, देखो उसके बाद श्रीलंका एंड पाकिस्तान, एशिया कप दो हज़ार तेईस किसने जीता? भारत ने, और ये क्रिकेट के लिए है। और विक्टोरिया में दो हज़ार छब्बीस का कॉमनवेल्थ गेम्स होगा, ठीक है। दो हज़ार बाईस का कहां पे हुआ था? बर्मिंघम में, जो है यू के में। अगला देखो सवाल, ये सवाल क्या कह रहा है? वर्ल्ड फ्रीली इकोनॉमी कौन सी बनी है? ठीक है, इसने हांगकांग को ओवरटेक किया है, इसका सही जवाब है सिंगापुर। इकोनॉमी की बात किया जाए तो इंडेक्स देखो एक सौ आठ रैंक है भारत की, किसमें? इलेक्ट्रल डेमोक्रेसी इंडेक्स में। एक सौ अस्सी रैंक है भारत की, किसमें? एनवायरनमेंट में। अस्सी रैंक है भारत की, किसमें? पासपोर्ट इंडेक्स में। तो इसी के साथ हमारा सेशन यहाँ पे समाप्त होता है। ऐसे ही डेली करंट अफेयर वीडियो के लिए नीचे दिए गए लिंक पे क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे ही डेली करंट अफेयर अपडेट के लिए बेल आइकन हिट कीजिए ताकि आपको डेली अपडेट मिल सके। और क्विज हमेशा दिया करें, इसकी आपकी तैयारी और अच्छी हो जाएगी।